तो आइए अब जानते हैं आज की अंक राशि। इन तारीखों में जन्मे लोगों को 10 अगस्त को मिलेगा शुभ समाचार, धन लाभ का भी होगा प्रबल योग। ज्योतिष शास्त्र की तरह अंक ज्योतिष से भी जातक के भविष्य, स्वभाव और व्यक्तित्व का पता लगाया जा सकता है। जी हाँ, जिस तरह हर नाम के अनुसार राशि होती है, उसी तरह हर नंबर के अनुसार अंक ज्योतिष में नंबर होते हैं। तो अंक शास्त्र के अनुसार अपने नंबर निकालने के लिए क्या करना है, जन्म तिथि, महीने और वर्ष को इकाई अंक तक जोड़ना है और तब जो संख्या आएगी वही आपका भाग्यांक होगा। उदाहरण देख लेते हैं कि अगर महीने के 2, 11 और 20 तारीख को जन्मे लोगों का मूलांक 2 होगा। अब जानेंगे कैसा रहेगा आज आपका दिन। मूलांक एक के जातक, तो बात करते हैं कि आज आप अभी आध्यात्मिक मूड में दिख रहे हैं। भाई जीवन के उद्देश्य के बारे में भी जवाब तलाश रहे हैं। कोई यात्रा आपके लिए मददगार साबित हो सकती है। सब जवाबों के उत्तर एक समय मिलना मुश्किल है। शुभ अंक होगा 19 और शुभ रंग हरा। मूलांक दो, अपने स्वास्थ्य पर जरूरत से ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। अगर लगे तो आराम करें, काम से छुट्टी लें। आत्मनिरीक्षण के लिए आज का दिन उपयुक्त है और यह मुख्य मुद्दा हो सकता है परिवार गतिशील दुनिया के बीच में संतुलन बनाने के लिए। तो शुभ अंक आपका दिख रहा है तेईस और शुभ रंग होगा पीला। मूलांक तीन के जातक, अगर आप खुद को अस्पष्ट या दोषी मान रहे हैं, कोई बात है जो आपको परेशान कर रही है, तो अकेले रहने के लिए समय निकालें। आत्म आकलन की जरूरत है। बुराइयों या जुए में शामिल होना बहुत बड़ी बेवकूफी होगी अभी, और दूसरों को दुखी देखकर आप दुखी हो सकते हैं। उनकी सहायता करने की मंशा आपके मन में हो सकती है। शुभ अंक होगा नौ और शुभ रंग केसरिया। मूलांक चार, लोग आपकी संगति का आनंद ले रहे हैं, आपके साथ रहना पसंद कर रहे हैं और आज आपकी काम के प्रति कुशलता की मांग रहेगी, वाहवाही होगी, प्रमोशन भी मिल सकता है, सकारात्मक परिवर्तन आपका इंतजार कर रहे हैं। शुभ अंक होगा दस और शुभ रंग होगा हरा। मूलांक पांच के जातक, आज उज्जवल विचारों से आप अपनी ही नहीं बल्कि अन्य लोगों की समस्याओं को भी हल करने में सक्षम होंगे। याद रखें कि अच्छे कामों का नतीजा अच्छा होता है, इसलिए अच्छाई का राह कभी भी ना छोड़ें। शुभ अंक होगा पांच और शुभ रंग होगा नीला। मूलांक छह की बात करते हैं तो महत्वपूर्ण निर्णय लेने के लिए आप किसी बैठक में शामिल हो सकते हैं या आत्म निरीक्षण करने के लिए समय निकालें, किसी खास से सलाह ले सकते हैं। इस पर, समय पारिवारिक मतभेद आपके तनाव का मुख्य कारण हो सकता है, तो इस पर जरूर ध्यान दें, समय दें परिवार को। और शुभ अंक होगा आपका दो और शुभ रंग दिख रहा है लाल।
मूलांक सात वालों की बात करें तो इस समय जब आप अपनी प्राथमिकताओं पर पुनर्विचार करेंगे, यानी कौन जरूरी है आपके लिए, तो कार्य की उपलब्धियां और प्रियजनों के साथ बिताया हुआ अच्छा समय ही आपको याद आएगा। शुभ अंक होगा ग्यारह और शुभ रंग गुलाबी। मूलांक आठ की बात करते हैं। कड़ी मेहनत से आज आप काम कर रहे हैं और लगातार ये जो आपका काम है, आपकी जो मेहनत है वो आज रंग लाएगी, व्यर्थ बिल्कुल नहीं होगी। दूसरे लोग आपकी प्रतिभा की सराहना करेंगे। अभी आपके अधिकारों में विकास या परिवर्तन होता दिख सकता है। शुभ अंक होगा बाईस और शुभ रंग हरा। मूलांक नौ, तो आपके लिए आज का दिन बहुत ही बेहतरीन रहने वाला है। आपके कल्पनाशील, खोजपूर्ण और रोमांटिक विचार आपको प्रेरित करते हैं। उबाऊ और थका देने वाले कामों को छोड़ आप कुछ रोमांचक और मनोरंजक काम करना चाह रहे हैं तो बिल्कुल उसके लिए आगे बढ़िए। बहुत ही शुभ समय चल रहा है। शुभ अंक होगा नौ और शुभ रंग होगा कॉफी।